नमस्कार साथियों, welcome to learn easy. Bharat के भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला के आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत की महत्वपूर्ण नदियों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और नदियों से संबंधित प्रश्नों का ये दूसरा पार्ट है। इसके पहले के पार्ट में भी हमने नदियों की बात की थी और नदियों से रिलेटेड कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्न शामिल किए गए थे। तो आज के पार्ट में भी हम नदियों से रिलेटेड ही कुछ क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन जो कि पिछले वीडियो में नहीं हो पाए थे, वो शेष थे, तो ऐसे क्वेश्चन आज के इस वीडियो में शामिल किए गए थे। आइए शुरू करते हैं। और आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है, निम्न में से किस भारतीय राज्य में से चिनाब नदी गुजरती है? आपको ऐसा भारतीय राज्य बताना है जहां से हो करके चिनाब नदी बहती है या फिर गुजरती है। इसके जो ऑप्शन हैं वो हैं जम्मू कश्मीर, पंजाब, उत्तर प्रदेश या फिर राजस्थान। इनमें से किस राज्य से होकर के चिनाब नदी गुजरती है? तो इसका जो सही आंसर है वो है जम्मू कश्मीर। चिनाब नदी जम्मू कश्मीर राज्य से होकर के गुजरती है। अगला क्वेश्चन है, आपको बताना है, चार नदियों के ऑप्शन दिए होंगे, उनमें से आपको बताना है कि उनमें से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है। तो आपको बताना है अरब सागर में निम्न में से कौन सी नदी गिरती है। ऑप्शन है गोदावरी, महानदी, माही नदी या फिर कृष्णा नदी। इनमें से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? तो इसका जो सही आंसर है वो है माही। इनमें से जो माही नदी है वो अरब सागर में गिरती है। हमारा अगला क्वेश्चन है, प्रायद्वीपीय भारत की कौन सी नदी पूर्व की ओर बहती है? आपको बताना है जो प्रायद्वीपीय भारत है, प्रायद्वीपीय भारत की कौन सी नदी पूर्व की ओर बहती है? ऑप्शन है ताप्ती, महानदी, नर्मदा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ऐसी कौन सी नदी है जो प्रायद्वीपीय भारत में पूर्व की ओर बहती है? इसका जो सही आंसर है वो है महानदी। जो महानदी है वो पूर्व की ओर बहती है और यह नदी प्रायद्वीपीय भारत में भी बहती है। प्रायद्वीपीय भारत जो भी तटीय क्षेत्र हैं उसको प्रायद्वीपीय भारत की संज्ञा दी जाती है, चाहे वो गुजरात हो, उड़ीसा हो, आंध्रा हो। तो ऐसा क्षेत्र, तो उस क्षेत्र में पाई जाने वाली महानदी जो है वो पूर्व क्षेत्र की ओर या पूर्व दिशा की ओर बहती है। अगला क्वेश्चन है, जोग प्रपात किस नदी से संबंधित है? जो जोग जलप्रपात है वह किस नदी से संबंधित है या फिर वो किस नदी में, किस नदी से गिरता है या किस नदी पर स्थित है? तो इसके जो ऑप्शन हैं वो है गोदावरी, गंगा, शरावती या फिर नन ऑफ these या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है शरावती नदी। जो जोग प्रपात है या जोग जलप्रपात या जोग झरना, किसी भी नाम से इसको पुकार सकते हैं, तो ये जो जोग प्रपात है ये शरावती नदी पर स्थित है और ये शरावती नदी से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, तवा नदी किसकी सहायक नदी है? आपको बताना है तवा नदी किस नदी की सहायक नदी है। इसके जो ऑप्शन हैं वो हैं महानदी, गोदावरी, नर्मदा या फिर ताप्ती। इनमें से किसकी सहायक नदी तवा नदी है? तो इसका जो सही आंसर है वो है नर्मदा। तवा नर्मदा की सहायक नदी है। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? आपको बताना है कि ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है। आपके जो ऑप्शन है वो हैं पद्मा, सांगपो, चकमुडुक या फिर हिमजुग। इनमें से किस नाम से ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में जाना जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है सांगपो। और साथियों यहाँ पर जो भी क्वेश्चंस बताए जा रहे हैं ये किसी न किसी एग्जाम्स में पूछे हुए क्वेश्चन हैं और इनके रिपीट होने की भी प्रबल संभावना है। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक लैगून झील नहीं है? आपको बताना है कि जो भी ऑप्शन दिए हैं इनमें से कौन सी झील लैगून झील नहीं है। ऑप्शन है चिल्का झील, अष्टामुड़ी झील, पेरिया झील या फिर पुलिकट झील। इनमें से कौन सी झील चिल्का सॉरी लैगून झील नहीं है? तो इसका जो सही आंसर है वो है पेरिया झील। पेरिया झील एक लैगून झील नहीं है। अब बात करते हैं लैगून झील की। तो लैगून झील का निर्माण कैसे होता है? लैगून झील का जो निर्माण होता है वो समुद्र या महासागर के किनारे पर, जो भी समुद्र और महासागर है उनके किनारे पर जो भी जल के द्वारा जो क्षेत्र बन जाता है, उथला क्षेत्र बनता है, तो उसको लैगून झील कहा जाता है। और इसके अलावा जो चिल्का झील, अष्टामुड़ी झील और पुलिकट झील है, ये सभी एक लैगून झील है। इट मीन्स ये समुद्र या महासागर के किनारे स्थित होंगी। और जो पेरिया झील है वो लैगून झील नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये समुद्र या महासागर के किनारे स्थित नहीं है।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस नदी ने सबसे अधिक नदी पथ परिवर्तित किया है? आपको ऐसी नदी का नाम बताना है जिसने अपना नदी पथ या फिर अपना रास्ता सबसे अधिक परिवर्तित किया है। ऑप्शन है सोन नदी, गंडक नदी, कोसी नदी या फिर गंगा नदी। इनमें से किसने अपना पथ सबसे अधिक परिवर्तित किया है? तो इसका सही आंसर है वह कोसी नदी। कोसी नदी ने अपना नदी पथ या अपना रास्ता सबसे अधिक परिवर्तित किया है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस नदी के जल ग्रहण क्षेत्र सर्वाधिक है? आपको ऐसी नदी का नाम बताना है जिस नदी का जल ग्रहण क्षेत्र या फिर सबसे अधिक क्षेत्र में बहने वाली नदी या सबसे अधिक जल का संकलन करने वाली या अपने में सबसे अधिक जल को समाहित करने वाली नदी का नाम आपको बताना है। इसके जो ऑप्शन है वो है नर्मदा, महानदी, गोदावरी या फिर कृष्णा। इन चार में से सबसे अधिक जल को ग्रहण करने की क्षमता या सबसे अधिक जल ग्रहण करने का जो क्षेत्र है वो किस नदी का है? तो इसका जो सही आंसर है वो है गोदावरी। गोदावरी सबसे अधिक जल ग्रहण क्षेत्र वाली नदी है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक ऊंचाई वाला झरना कौन सा है? ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन चार ऑप्शंस में से सबसे अधिक ऊंचाई वाला झरना आपको बताना है। जोग झरना जो कि सारावती नदी पर है, इसके पहले क्वेश्चन में बताया गया था। उसके अलावा मीनमट्टी झरना, कुंचिकल झरना या फिर धुआंधार झरना। धुआंधार झरना जो कि जबलपुर में स्थित है। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झरना है। इसका जो सही आंसर है वो है कुंचिकल झरना। कुंचिकल झरना सबसे अधिक ऊंचाई वाला झरना है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में फुल्लर झील स्थित है? आपको ये बताना है कि फुल्लर झील किस राज्य में स्थित है। आपके ऑप्शन है मध्य प्रदेश में, उत्तराखंड में, उत्तर प्रदेश में या फिर बिहार में। तो इसका जो सही आंसर है वो है उत्तर प्रदेश में। फुल्लर झील उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस नदी का उद्गम स्थल भारत में नहीं है? आपको ऐसी नदी का नाम बताना है जिसका उद्गम स्थल या फिर जिसकी उत्पत्ति भारत में नहीं हुई है। ऑप्शन है व्यास, चिनाब, रावी या फिर सतलज। तो इनमें से कौन सी नदी भारत में उद्गम या भारत में उत्पत्ति नहीं हुई है? तो इसका जो सही आंसर है वो है सतलज। सतलज नदी का जो उद्गम स्थल है वो भारत नहीं है। इसका उद्गम स्थल कहाँ है तो इसको हमने अपने पहले वीडियो में सतलज नदी के बारे में विस्तृत रूप से बताया था। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो आप वहाँ से जाकर के जानकारी एकत्रित कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, दामोदर नदी किस नदी की सहायक नदी है? आपको बताना है दामोदर किस नदी की सहायक नदी है। इसका जो ऑप्शन है वो है गंगा, हुगली, पद्मा या फिर स्वर्ण रेखा। इनमें से किसकी सहायक नदी दामोदर है? तो इसका जो सही आंसर है वो है हुगली। जो दामोदर है वो हुगली नदी की सहायक नदी है और ये पश्चिम बंगाल से बहती है। अगला क्वेश्चन है, लेह स्थित है। आपको बताना है लेह कहाँ पर स्थित है? झेलम नदी के दाएं तट पर या फिर झेलम नदी के बाएं तट पर या फिर सिंधु नदी के दाएं तट पर या फिर सिंधु नदी के बाएं तट पर। इनमें से कहाँ पर लेह स्थित है? तो इसका जो सही आंसर है वो है सिंधु नदी के बाएं तट पर। जो सिंधु नदी है उसका जो बायां तट है वहाँ पर लेह स्थित है। आइए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है, गंगा नदी किस प्रकार की नदी का उदाहरण है? जो गंगा नदी है उसको किस प्रकार की नदी कहा जाता है? अनुवर्ती अपवाह, पूर्ववर्ती अपवाह, परवर्ती अपवाह या फिर अक्रमवर्ती अपवाह। तो इनमें से किस प्रकार की नदी गंगा नदी है? तो गंगा नदी जो है इसका सही आंसर है वो है पूर्ववर्ती अपवाह। जो गंगा नदी है वो पूर्ववर्ती अपवाह की एक नदी है। अपवाह मीन्स होता है उसका बहने वाला क्षेत्र। फिर बात करते हैं पूर्ववर्ती की। तो इसको गंगा को पूर्ववर्ती अपवाह की नदी क्यों कहा जाता है? क्योंकि गंगा नदी ने अपने उद्गम से, जब भी गंगा का उद्गम हुआ है उस समय से अभी तक उसने अपने मार्ग में कोई भी परिवर्तन नहीं किया है। जिस प्रकार से वह अपने उद्गम के समय बहती थी उसी मार्ग से अभी भी बहती है। तो इस प्रकार से या फिर ऐसी नदियाँ जो नदियाँ अपने मार्ग में परिवर्तन नहीं करती हैं तो ऐसी नदी को पूर्ववर्ती अपवाह की नदी कहा जाता है। इसके अलावा हमारा जो पिछला वीडियो था उसमें भी एक नदी थी, ब्रह्मपुत्र नदी थी, जिसको पूर्ववर्ती नदी कहा जाता है क्योंकि उसने भी मार्ग में परिवर्तन नहीं किया है। तो वहाँ भी हमने एक्सप्लेन किया था कि पूर्ववर्ती नदी क्या होती है। इसके अलावा इसके पहले क्वेश्चन आया था किस नदी ने सबसे अधिक मार्ग परिवर्तित किया है। तो ऐसी नदी क्या होती हैं जो अपने मार्ग को परिवर्तित कर देती हैं, जहाँ पर उसका जो सही आंसर था वो था कोसी। कोसी नदी ने अपना सबसे अधिक मार्ग परिवर्तित किया है। तो गंगा ने अपना मार्ग परिवर्तित नहीं किया है, इस प्रकार से उसे पूर्ववर्ती नदी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जलप्रपात गोवा में स्थित है? आपको गोवा में स्थित जलप्रपात का नाम बताना है। धुआंधार प्रपात, दूधसागर प्रपात, नोखाली कई प्रपात या फिर लैंडशिंग प्रपात। इनमें से कौन सा प्रपात गोवा में स्थित है?
इसका जो सही आंसर है वो दूध सागर प्रपात। जो दूध सागर प्रपात है वो गोवा में स्थित है। इसके अलावा जो धुआंधार प्रपात है ये जबलपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, भारत की किस नदी को जैविक मरुस्थल की संज्ञा दी जाती है? आपको ऐसी नदी का नाम बताना है जिस नदी को जैविक मरुस्थल की संज्ञा दी जाती है। इसका जो ऑप्शन है वो है नोपाल नदी, दामोदर नदी, भिवानी नदी या फिर भदार नदी। इनमें से किस नदी को जैविक मरुस्थल की नदी के नाम से जाना जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है दामोदर। दामोदर को जैविक मरुस्थल के नाम से भी जाना जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम्स में पूछने की प्रबल संभावना है। जैविक मरुस्थल दामोदर नदी को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, बेतवा नदी किस नदी में जाकर के मिलती है? आपको ऐसी नदी का नाम बताना जिसमें बेतवा नदी जाकर के मिल जाती है। ऑप्शन है गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र या फिर सोन। किस नदी में जाकर के बेतवा नदी मिलती है? इसका जो सही आंसर है वो है यमुना। बेतवा यमुना नदी में जाकर के मिलती है, या फिर इसको दूसरे वे में कहें कि जो बेतवा है वो यमुना की सहायक नदियों में से एक है और जो यमुना है वो गंगा की सहायक नदी है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी नदी ओडिशा में अपना डेल्टा बनाती है? आपको ऐसी नदी का नाम बताना है जो कि ओडिशा में डेल्टा का निर्माण करती है। अगर हम यहाँ पर बात करें डेल्टा की, तो डेल्टा क्या होता है? डेल्टा नदी के जो मुहाना होता है, जहाँ पर नदी की समाप्ति होती है, तो नदी के मुहाने पर उसके द्वारा बहा कर लाए गए जो भी वो बहा करके अवक्षेप लाती है, जिसके द्वारा जो भी पदार्थ बहा कर लाए जाते हैं उनका जब जमाव होता है तो एक त्रिभुजाकार आकृति बनती है। तो ऐसी त्रिभुजाकार आरती आकृति क्या कहलाती है? डेल्टा कहलाती है। तो आपको बताना है कि कौन सी नदी ओडिशा में डेल्टा का निर्माण करती है। तो इसका जो सही आंसर है वो है महानदी। महानदी ओडिशा में डेल्टा का निर्माण करती है। साथियों, आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। और हमारे चैनल से अगर आप पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, और जिससे हमारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्रोवाइड हो जाएगी। इसके अलावा फेसबुक पर हमसे जुड़ने के लिए फेसबुक पर लर्न इजी नाम का ग्रुप और पेज दोनों अवेलेबल है, जहां पर आप जुड़ करके स्टडी मटेरियल और जो भी जानकारी है वो प्राप्त कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।